anupama के आज के एपिसोड में anupama ये देख के शॉक हो जाती है कि विनराज का नाम काव्या के हाथ पर लिखा होता है। राखी तंज करती है और कहती है कि वो बहुत सी मेहंदियों पर गई, लेकिन आज तक उसने ये नहीं देखा कि एक आदमी का नाम दो औरतों ने अपने हाथ पर लिखा हो। anupama काव्या से पूछती है कि वनराज का नाम उसके हाथ पे क्या कर रहा है। काव्या जवाब देती है कि मेहंदी लगाने वाली लड़की ने गलती से लिख दिया। नंदिनी कहती है कि ये बहुत बड़ी गलती है। काव्या कहती है कि ये उसकी गलती नहीं है और वो मेहंदी वाली लड़की पर चिल्लाती है और कहती है कि वो विनराज को बुला रही थी, लेकिन मेहंदी वाली गर्ल ने ये समझा कि वो उसे विनराज का नाम उसके हाथ पर लिखने के लिए कह रही है। राखी काव्या से कहती है कि अभी तक उसने विनराज का नाम क्यों नहीं हटाया। काव्या कहती है कि वो मिटाने वाली थी, लेकिन राखी ने उसे पहले ही देख लिया। anupama काव्या से कहती है कि ये गलती है, लेकिन ये गलती नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि विनराज का नाम लिखने का हक सिर्फ मुझे है। लीला काव्या को विनराज का नाम हटाने के लिए कहती है। काव्या सोच ही रही होती है कि समर आता है और काव्या के हाथ को टिश्यू से साफ कर देता है और उससे माफ़ी मांगता है। काव्या ये देख के शौक हो जाती है कि उसकी मेहंदी ख़राब हो गई है। नंदिनी समर से कहती है उससे माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है। anupama काव्या को कहती है कि वो समर की बात का बुरा ना माने। लीला कहती है कि काव्या इस बात पे बुरा क्यों मानेगी, anupama आज की ब्राइड है और वो समर को सपोर्ट करती है। इतने में लीला anupama को साथ ले जाती है मेहंदी का डिज़ाइन पूरा करने के लिए। इतने में समर सबके मूड को चेंज करने की कोशिश करता है और सबको कहता है कि सब एंजॉय करें, क्योंकि अगर किसी का मूड अच्छा नहीं होगा तो उसे अकेले डांस करना पड़ेगा। राखी काव्या को गुस्सा दिलाने के लिए उससे माफ़ी मांगती है और कहती है कि अच्छा हो गया कि उसने देख लिया। इतने में नंदिनी काव्या के पास आती है और उसे बताती है कि ये उसके लिए साइन है कि वो गलत कर रही है। इतने में anupama देखती है कि विनराज के सर में दर्द हो रहा है और वो सोचती है कि वो विनराज के लिए चाय बना कर ले आए। anupama चाय बनाने जा ही रही होती है कि झिलमिल उनसे पूछती है कि आप किधर जा रही हैं। anupama उसे बताती है कि वो चाय बनाने जा रही है। झिलमिल झिलमिल बताती है कि anupama की मेहंदी ख़राब हो जाएगी, वो चाय बना देती है। लेकिन anupama कहती है कि उसके हाथ पर मेहंदी लगी है, उंगलियों पर नहीं। इतने में काव्या एक्टिंग करती है कि वो गिरने वाली है और वो जल्दी से anupama का हाथ पकड़ लेती है। उसके हाथ पकड़ने की वजह से anupama की सारी मेहंदी ख़राब हो जाती है। anupama रोने लगती है और कहती है कि मेहंदी का ख़राब होना अपशकुन होता है। इतने में डो, डॉली काव्या को काव्या को खड़े होने में मदद करती है और काव्या ये सोचती है कि अगर मेरी मेहंदी ख़राब हुई है तो मैं anupama की मेहंदी कैसे ठीक रहने दूं। काव्या anupama से माफ़ी मांगती है कि उसकी वजह से उसकी मेहंदी ख़राब हो गई। लीला काव्या पर चिल्लाती है और कहती है कि तुमने ऐसा क्यों किया। काव्या अपने आप को डिफेंड करती है और कहती है कि ये सिर्फ एक्सीडेंट था। राखी काव्या से कहती है कि उसने anupama की खुशियों को ख़राब कर दिया। विनराज anupama के पास आता है और कहता है कि तुम तुम ऐसी एक्ट क्यों कर रहे हो कि तुमने पहली बार मेहंदी लगाई है। विनराज काव्या का मूड ठीक करने की कोशिश करता है और कहता है कि तुम इस अब जो हो गया सो हो गया, अब उसे सोचकर दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। वो उसे कहता है कि भूल जाओ और उसे उसे anupama का हाथ दिखाता है और कहता है कि मेरा नाम अभी भी तुम्हारे हाथ पे लिखा हुआ है और ये तुमसे कोई नहीं छीन सकता। अगली सुबह विनराज anupama से कहता है कि मैं जानता हूँ कि हमारी आज हल्दी है, लेकिन तुम्हें शर्माने की ज़रूरत नहीं है। anupama कहती है कि पाखी उससे मजाक कर रही थी और उसे कह रही थी कि हमें भी नए कपल की तरह हनीमून पे गोवा जाना चाहिए। anupama कहती है कि उम्मीद है कि आज कुछ बुरा नहीं होगा कल की तरह। दूसरी तरफ काव्या कहती है कि हल्दी उसे पसंद नहीं है, लेकिन वो आज लगाएगी क्योंकि वो ब्राइड है। नंदिनी को ये सुनकर बहुत गुस्सा आता है। काव्या नंदिनी से कहती है कि तैयार हो जाए, आज उसकी मेहंदी है। दूसरी तरफ विनराज की गलती की वजह से anupama की चेन टूट जाती है। ये देखकर anupama टेंशन में आ जाती है। दूसरी तरफ जाए समर से कहता है कि वो विनराज की कार ले जाए और मार्केट से कुछ चीज़ें ले जाए। दूसरी तरफ विनराज जो कार से चेन लेने जाता है और ये देख के शौक हो जाता है कि सब समर उसकी कार ले गया है। जयेश anupama को बताता है कि वो दुल्हन की तरफ से है। anupama ये सुनकर इमोशनल हो जाती है। विनराज काव्या को मैसेज करता है कि वो चेन उसे थोड़ी देर तक दिखा देगा। लीला ये देखती है कि anupama ने नया मंगलसूत्र पहना हुआ है और उसे पूछती है कि पुराना मंगलसूत्र कहाँ है। anupama उसका रीज़न बताती है कि विनराज से वो मंगलसूत्र टूट गया। ये देखकर लीला शॉक हो जाती है।